हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कढ़ी। कढ़ी कई तरीके से बनाई जाती है, तो आज हम पालक की कढ़ी बनाएंगे और इसको हम बहुत ही नए तरीके से बनाएंगे, बिल्कुल दादी और नानी के तरीके से। तो फ्रेंड्स, आज मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब है और मेरी आवाज़ बैठी हुई है, तो इसको इग्नोर कीजिएगा। और इस कढ़ी को बनाते वक्त मैं छोटी-छोटी सी ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करना और रेसिपी देखने के लिए वीडियो को फुल वॉच कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने पालक लिया है और पालक को अच्छी तरह से मैंने साफ़ कर लिया है, इसके डंडल को तोड़ दिया है और इस तरह से हम पालक को साफ़ कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो गड्डी पालक लिया है। उसके बाद मैंने पालक को इस तरह से साफ़ कर लिया है और हमें इस तरह से पालक को ले लेना है और इस तरह से हाथों से हम इसको इकट्ठा कर लेंगे। बिल्कुल इस तरह से हमें इसको कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर इस तरह से एक चाकू ले लेना है। चाकू से बीच में से पालक को इस तरह से दो भागों में काट लेना है और उसके बाद हमें चाकू से इस तरह से इसको बारीक बारीक काट लेना है। आप चाहो तो यहाँ पर हाशिया से भी पालक को काट सकते हो और पालक को हमें बारीक ही काटना है, मोटा नहीं काटना है। और अच्छी तरह से हाथों को बचाते हुए हमें इस तरह से पालक को काट लेना है। और यहाँ पर ये देखिए, इस तरह से ही हम सारे पालक को काट कर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, यहाँ पर मैंने पालक को काट कर तैयार कर लिया है और इसे हमें दो तीन बार साफ पानी से धो लेना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो ज़रा सी भी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा किलो दही। इसको हम अच्छी तरह से इस तरह से इसको मथ लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पर रई का यूज भी कर सकते हो। तो यहाँ पर इस तरह से हमें अच्छी तरह से इस दही को मथ लेना है। तो मैंने यहाँ पर बिस्कर का यूज किया है, आप रई से भी इसको मथ सकते हो। और इस तरह से हमें इसको तैयार कर लेना है और एकदम स्मूथ सा इसको कर लेना है। तो ये देखिए, इस तरह से हमें इसको करके तैयार कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर इसमें पानी डाल देना है। तो पानी हमें इसमें खूब सारा डालना है, एकदम पतला सा इसका हमें गोल बनाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए, यहाँ पर आधा किलो दही में मैंने इतना पानी डाला है। इसके लिए हमें बड़ा बर्तन लेना है। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम बेसन लिया है। बेसन को इसमें मैंने डाल दिया है और बेसन को हमें छान कर लेना है। इसको भी हम अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे। बिस्कर से इसमें बहुत ही अच्छी तरह से ये मिक्स हो जाता है।
और जो है इसके गुठले भी नहीं रहते हैं और बहुत ही अच्छी तरह से इसमें बेसन मिक्स हो जाएगा, एक भी गुठला इसमें नहीं बचेगा। तो इस तरह से हमें बेसन को भी इसमें मिक्स कर लेना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें इसको कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर हम इसमें डालेंगे हल्दी। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच हल्दी डाली है। उसके बाद साथ में ही यहाँ पर मैं इसमें एक चम्मच लाल मिर्च डाल दूँगी और हमें स्वाद अनुसार नमक डाल देना है। और यहाँ पर हमें कोई भी मसाले यूज नहीं करने हैं, बस इन्हीं मसालों से आज हम इस कढ़ी को बनाएंगे। उसके बाद हमें इसको भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, यानी कि सारे मसालों को हम इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें मसालों को इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमें इसको गैस पर रख देना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने कढ़ी को गैस पर चढ़ा दिया है और हमें इस तरह से इसको चलाते रहना है, गैस को ऑन कर देना है और इस तरह से हमें कढ़ी को चलाते रहना है और इसको हमें छोड़ना नहीं है, नहीं तो हमारी ये कढ़ी जो है फट जाएगी। बस इसी तरह से हम इसको चलाते रहेंगे, अगर आप छोड़ दोगे तो ये कढ़ी फट जाएगी। इसी तरह से जब तक इसमें उबाल ना आ जाए तब तक हमें चलाते हुए इसी तरह से इसको पकाना है। थोड़ी ही देर में हमारी कढ़ी में जो है उबाल आ जाएगा, उसके बाद हम इसको छोड़ सकते हैं। तो ये देखिए हमारी कढ़ी में जो है उबाल आ गया है और अब हम यहीं पर इसमें डाल देंगे आधा चम्मच सरसों का ऑयल और अब हम इस कढ़ी को छोड़ सकते हैं और ये कढ़ी जो है अब बाहर नहीं निकलेगी। उसके बाद हमने जो काट कर पालक रखा था उसको इसमें हमें डाल देना है। तो यहाँ पर धोकर हमने पालक को इसमें डाला है और डालने के बाद इस तरह से हमें पालक को इसमें मिक्स कर देना है और फिर हमें इसको इस तरह से चलाते हुए थोड़ी देर के लिए पका लेना है। और आज हम जो कढ़ी बना रहे हैं वो बिना पकोड़े की कढ़ी बना रहे हैं। इस कढ़ी में हम पकोड़े नहीं डालेंगे। आज हम बिना पकोड़े की कढ़ी बनाकर तैयार करेंगे। तो इसी तरह से हम इसको चला लेंगे। उसके बाद हम इसको ढक देंगे और ढककर ही इसको पकाएंगे, थोड़ा सा खुला छोड़ेंगे और बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको पकने देंगे।
कढ़ी को जितना पतला आप घोलोगे उतना ही कढ़ी हमारी अच्छी बनकर तैयार होगी, क्योंकि अच्छी तरह से ये पकेगी। फिर से हम इसको ढककर रख देंगे और फिर थोड़ी थोड़ी देर बाद हम इसको इस तरह से चेक करते रहेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर भगोने में कितने ऊपर तक कढ़ी थी और यहाँ पर मैंने इसको कितना पकाया है। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया सी हमारी कढ़ी बनकर तैयार है और बहुत ही स्वादिष्ट ये कढ़ी लगती है। छोटी छोटी ट्रिक्स के साथ इस तरीके से आप कढ़ी बनाओगे तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। और अब यहाँ हम इस कढ़ी में लगाएँगे तड़का। तो तड़का लगाने के लिए यहाँ पर हम डाल देंगे इसमें आधा चम्मच सरसों का ऑयल। ऑयल को अच्छी तरह से हम गरम कर लेंगे और गरम होने के बाद हम इसमें डाल देंगे जीरा। जीरे को चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चुटकी हींग। हींग डालने के बाद यहाँ पर हम इसमें डाल देंगे दो साबुत लाल मिर्च। तो ये हमारा तड़का बनकर रेडी है। गैस को अब हम बंद कर देते हैं और अब हमें इस तड़के को कढ़ी में डाल देना है और ढक्कन बंद कर देना है, जिससे कि इसकी खुशबू जो है इसी में बनी रहे। तो थोड़ी देर इसको ढक देंगे, उसके बाद हम इसको उठाएँगे। तो यहाँ पर इसमें खुशबू भी बनी रहेगी और ये लीजिए बहुत ही स्वादिष्ट सी ये कढ़ी बनकर तैयार है। और इसको मैंने बिना पकौड़े के बनाया है। बहुत ही ज़्यादा इस तरह से बनी हुई कढ़ी स्वादिष्ट लगती है। आपने कढ़ी हज़ारों बार खाई होगी, पर एक बार इस तरह से अगर आपने कढ़ी बना ली तो बार बार इसी तरीके से आप कढ़ी बनाना पसंद करोगे। ये कढ़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और सब इसको बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। तो कढ़ी आप एक बार इस तरीके से बनाकर देखिए, सब लोग आपकी तारीफ़ करे बिना नहीं रहेंगे। इस तरीके से कढ़ी को पुराने ज़माने में बनाया जाता था, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती थी। इस तरीके से हमारी दादी नानी कढ़ी को बनाती थी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती थी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.